अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to our Hindi class. तो बच्चों, आज हम जो पाठ पढ़ने वाले हैं, उस पाठ का नाम है बीरबल की सूझ, पेज नंबर 118। अकबर के दरबार में बीरबल उनके नौ रत्नों में से एक थे। नौ रत्नों में से यानी जो बीरबल, जो अकबर जो बादशाह है, उसके पास नौ सलाहकार थे। तो उनमें से बीरबल उनका पसंदीदा सलाहकार था और उनमें से ही एक वो एक सूझबूझ वाला सलाहकार था। अकबर बीरबल की सूझबूझ व बुद्धिमानी से बहुत प्रसन्न थे। बुद्धिमानी यानी उसकी जो अक्लमंदी है वो राजा बहुत, अकबर बहुत उससे खुश थे, प्रसन्न थे। बीरबल अपनी सूझबूझ से हर समस्या का हल खोज ही लेते थे। तो बीरबल जो थे वो अपनी सूझबूझ से हर एक परेशानी का हल खोज लेते थे। इस कारण से दरबार के कुछ लोग बीरबल से ईर्ष्या ईर्ष्या करने लगे थे। ईर्ष्या यानी जलन करने लगे थे। यानी बीरबल उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था क्योंकि अकबर बीरबल को ज़्यादा पसंद करते थे। वे बीरबल को अकबर के सामने नीचा दिखाने का कोई ना कोई उपाय सोचते रहते थे। एक दिन अकबर का दरबार लगा था। यानी दरबार यानी जब उनकी सभा बैठती है अकबर की। बीरबल सहित सभी दरबारी किसी बात पर चर्चा कर रहे थे। तभी एक दरबारी उठा और बोला, महाराज, आपको बीरबल की सूझबूझ पर बहुत भरोसा है ना? अकबर बोले, खुद से भी ज़्यादा। दरबारी बोला, महाराज, मैं बीरबल की परीक्षा लेना चाहता हूँ। अगर वह इसमें पास हो गया तो मैं भी उनकी सूझबूझ का लोहा मान लूँगा। तो एक दिन दरबार में एक एक दरबारी बोला कि अकबर, आपको बीरबल की, बीरबल पे बहुत ज़्यादा भरोसा है ना तो मैं उसकी एक परीक्षा लेना चाहता हूँ। तो अकबर ने कहा, ठीक है, मैं उसकी सूझबूझ पर मुझे खुद से भी ज़्यादा भरोसा है। अकबर बोले, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, मैं बीरबल की सूझबूझ और बुद्धिमानी से वाकिफ़ हूँ। तभी बीरबल बोले, मैं परीक्षा के लिए तैयार हूँ, बताओ तुम क्या चाहते हो? तो अकबर ने कहा, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है कि तुम बीरबल की परीक्षा लो, मुझे पता है कि बीरबल कितना बुद्धिमान है। लेकिन तभी बीरबल ने क्या कहा कि नहीं, मैं परीक्षा देने के लिए तैयार हूँ, बताओ क्या परीक्षा है।
दरबार ने सिपाही को एक थाल लाने का आदेश दिया। तो ए दरबार ने क्या कहा? एक सिपाही को एक थाल लाने के लिए कहा। सिपाही थाल लेकर दरबार में आया। दरबारी ने सबको वह थाल दिखाया और बोला, तो सुनो, इस थाल में रेत और चीनी मिली हुई है। तुम्हें पानी व छन्नी का उपयोग किए बिना रेत और चीनी को अलग अलग करना है। इसके लिए तुम्हारे पास सिर्फ एक दिन का समय है। तो वो दरबारी ने क्या कहा, बीरबल से क्या काम करने के लिए कहा? उसने एक थाल में रेत और चीनी यानी शक्कर दोनों मिक्स करके रखी हुई थी एक थाल में। और क्या कहा उसने बीरबल से कि तुम्हें चीनी को अलग करना है और रेत को अलग करना है, पर छन्नी का भी उपयोग नहीं करना है और पानी का भी इस्तेमाल नहीं करना है। और इसके लिए तुम्हें एक दिन का वक्त मिल रहा है, एक दिन का समय मिल रहा है। अकबर बोले, ये ठीक नहीं है, इतने जल्दी ऐसा करना संभव नहीं है। तो अकबर ने क्या कहा, ये गलत है, ऐसा करना एक दिन में पॉसिबल नहीं है, संभव नहीं है। दरबारी बोला, हुजूर, बीरबल के लिए शायद ये मुश्किल ना हो। बीरबल भी बोले, बिल्कुल नहीं, अभी मुझे यहाँ से चलना चाहिए, हम सभी कल पास वाले बाग में मिलेंगे। तो बीरबल ने क्या कहा, नहीं, ये मेरे, मैं ये काम कर सकता हूँ और कल हम जो हमारे दरबार के पास में बाग है यानी बागीचा है, वहाँ पर हम कल सब मिलेंगे। यह कहकर बीरबल दरबार से चले गए। अगली सुबह कुछ दरबारी व अकबर पास के बाग में जा पहुँचे। बीरबल वहाँ पहले से ही मौजूद थे। बीरबल ने रेत व चीनी का मिश्रण ज़मीन में ज़मीन पर फैला रखा था, जिसमें से चींटियाँ चीनी के दाने ले जा रही थी। तो बीरबल उस बाग में पहले से ही मौजूद थे और उसके बाद दरबारी और अकबर भी वहाँ बाग में पहुँच गए। तो बीरबल ने पहले से ही जो उस थाल में मिश्रण था चीनी का और रेत का, वो ज़मीन पर फैला दिया था। तो चींटियाँ जो चींटियाँ जो है वो क्या कर रही थी, चीनी के दानों को ले जा रही थी। बीरबल बोले, देखिए महाराज, रेत व चीनी अलग अलग हो गए हैं। मैंने ना इसे पानी में मिलाया है और ना ही छन्नी का प्रयोग किया है। चीनी के दाने चींटियाँ ले जा रही है और रेत शेष बच गई है। तो बीरबल ने क्या कहा, देखिए महाराज, मैंने ना तो पानी का प्रयोग किया ना तो छन्नी का। चींटियाँ चीनी ले जा रही है और रेत ऐसी ही यहाँ पर ज़मीन पर पड़ी हुई है। बीरबल की सूझबूझ देखकर महाराज बहुत प्रसन्न हुए। दूसरी ओर वह दरबारी सर झुकाए खड़ा था।
दरबारी बोला, मुझे माफ़ कर दो बीरबल, अपनी सूझबूझ से तुमने यह मुश्किल परीक्षा भी पास कर ली। तो उस दरबारी ने क्या कहा बीरबल से कि मुझे माफ़ कर दो, तुम इस परीक्षा में भी पास हो गए, तुमने सूझबूझ और बुद्धिमानी से इस परीक्षा को भी हल कर दिया। अकबर दरबारी से बोले, हमें हमेशा दूसरों के अच्छे कार्य व सूझबूझ की प्रशंसा प्रशंसा करनी चाहिए, ना कि उनसे ईर्ष्या करनी चाहिए। तो अकबर ने क्या कहा उस दरबारी से कि हमें दूसरों की जो बुद्धिमानी है, दूसरों की जो सूझबूझ है, उसकी हमेशा तारीफ करनी चाहिए, प्रशंसा करनी चाहिए, ना कि उससे जलन होनी चाहिए, यानी ईर्ष्या होनी चाहिए। यानी दूसरे जो काम करते हैं हमें उसकी सूझबूझ पर उसकी तारीफ करनी चाहिए, ना कि उसमें नुक्स निकालना चाहिए। तो बच्चों, आप लोगों को ये पाठ अच्छे से पढ़ना है। इसी पाठ पर आधारित यहाँ पर आप लोगों को कुछ वाक्य दिए गए हैं। आप लोगों को इन वाक्यों को पढ़ना है और सही और गलत का चिन्ह लगाना है। इसी पाठ पर आधारित आप लोगों को यहाँ पर प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। आप लोगों को प्रश्न पढ़ना है और उत्तर को उस पाठ में से ढूंढने की आप लोगों को कोशिश करनी है। उसके बाद यहाँ पर किसने किससे कहा, यानी क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगे, यह वाक्य किसने किससे कहा, यह आप लोगों को ढूंढना है। उसके बाद सही शब्द लिखकर वाक्य पूरे करो। आप लोगों को वाक्यों को पूरा करना है। उसके बाद open your my observation book भाग टू, बीरबल की सूझ, पेज नंबर पैंतीस। यहाँ पर आप लोगों को उसी पार्ट पर से आधारित एक छोटा सा पैराग्राफ दिया गया है। उसी पर आधारित यहाँ पर आप लोगों को कुछ प्रश्न दिए गए हैं। तो आप लोगों को इस पैराग्राफ को अच्छे से पढ़ना है और इन प्रश्नों के उत्तर को उसमें से आप लोगों को ढूंढना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को वाक्य पूरे करने हैं, पर यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं। उस दो विकल्प में से आप लोगों को सही विकल्प चुनकर सही उत्तर को ढूंढकर आप लोगों को लिखना है। So student, do your homework on time. इंशाल्लाह we will meet in the next class. अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।